असलाम लेकूम फ्रेंग्स वैलकम तो माइं यूटीब चैनल इस वीडियो में आपको रोज्चा इंग ब्लॉट टेस्ट की स्कॉरिंग के अबार में बताँगी सबसे पहले ये जाना ज़रूरी है कि रोज्चा इंग ब्लॉट टेस्ट की स्कॉरिंग के लिए हमें कितने response च कम से कम 14 रिस्पटर अगर मेरे पास तेरा रिस्पंस हैので टो इस के लाव जब हमने स्कोरिंग पास रिस्पॉंस हैंने दोनों फेज अड्मिनिस्ट्र कर लिए अमने रिस्पॉंस फेज्पी कर लिए हैं सब्सक्राइब करते हैं इसके स्कॉरिंग में हम देखते हैं इसके करें अपके सामने इएक कारड और विपॉ पुर समय कितना एरिया यूस करेगा इए लोिकेशन कहला अगर कुरे अगर फूर ब्लोट करें कर दोस्केर होटार, घ्र और मुझे उसने वो कहता है कि यह पूरा बीलाट में नजर आ रहा है पूरा ब्लॉट तो यह हो जिस्पॉंस है डबल्यो कर स्वांशा और अगर क्लाइट कोई अडेलिया कर दिया तो यह अलिजिवार डिटेल्स डी है डेलिज की संबल था और अगर इससे यह आन ईयूओल डिटेशं को अज़न्तिफाइड करता है कि बलॉट करता है लेट dd तो इसे तरह देखें हमें इस ब्लॉट में वाइज स्पेस एरिया नज़र आ रहा इसी तरह गर Client Bloat का को वाइट एरिया यूज करता है, अगर उसने वाइट स्पेश एरिया को यूज किया है, तो भी ये स्पेश रिस्पॉंस इस को कहते हैं, जब हमने लोकेशन देख लिए, तो लोकेशन के बाद हम डिटामिनेंट्स देखते हैं, लोकेशन दो होते हैं, क लोट की क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं जैसे कि कुछ लोग मूव कर रहे हैं इसमें मूवमेंट आ जाती है इसमें कलर्स आ जाएंगे कि मुझे इस वज़ा से लगा इसकी यह फॉर्म है तो यह डिटामिनेंट्स होते हैं इसकी शकल के वज़ा से लगा है इसके पार है और यह मुझे इसकी शकल की वज़ा से लग रहा है इसकी शेप ऐसी बनी विया तो यह फॉर्म का रिस्पॉंस है मैं यहाप इंटर्प्टेशन नहीं बता सकती हैं क्योंकि एफिकल इसको वोईलेट नहीं कर सकती तो यह आपको मैन्वल सही पढ़ने पढ़ेंगे वैसे जो फॉर्म के रिस्पॉंस जब क्लाइंट फॉर्म के रिस्पॉंस ज्यादा देदेते आएं तो मुझे शकल के वज़ा से लग रहा है तो वह कोगनिटीव रिजिड होते हैं रिजिड भी हैविर होता है उनका इस फॉर्म के है कि यहां इनसान है अगर वह इनसानों की बात करें हुमन विंक्स की बात करें कि यह लड़ाई कर रहे हैं यह जंपिंग कर रहे हैं यह इनसान है यह दुसरे को देख रहे हैं यह सो रहे हैं यह सोच रहे हैं यह कि हुमन की कुछ मॉव्मेंट के बारे में बात की जा रही तो यह human movement है human movement का determinants है इसी तरह अगर movement कोई animal movement की बात कर दी गई है कि यह जानवर है यह रीच है इंसेक्स है यह elephants है और यह dance कर रहे हैं यह खेल रहे हैं तो यह animal movement है और इसका symbol FM है फिर इसके बाद movement मैंने बताया था movement की जो तीसरी करदगरी होती है इसमें लाजमी नहीं आए कि सभी करदगरी है हो सकता है कि उसने animal movement के जवाब दिया है वो human movement के जवाब ना दे client ने अगर client कहता है कि यह जहाज है तो यह inanimate movement कहता है कि ये reach हैं, ये reach है और ये चल फिर रहे हैं, ये खेल रहे हैं, तो ये animal moment है, अगर कहें कि दो लड़किया डांस कर रही हैं, ये कोई चीज उठा रही हैं, तो ये human movement है, inanimate moment होती है, जो life less होती है, spirit less होती है, जो non-living होती है, जैसे कि अगर klient कहें कि waterfall हो रही है, clouds are rising, जहाज होती है इसका सिमील होता है स्मॉल एम हमने लोकेशन देख लिए इसके बाद हम जिटामिनेंस में आ अरे में हमने कॉंड दे लिए कि क्योंड वेदा से हमने हर कैटेगरी में क्लाइट के दिस्पॉंस को देखना मुव्मेंट हो गया वाउम हो गई इसके बाद आगया कलर अब कलर के पीडि़ काफ़ कहा है इक ऐता है क्लों को सब्सक्राइब करूंसे होता है कि सारी शक्राइब के और हिए से लग रही है। It's red like blood, pure color response हुत नहीं। क्रिमाटिक कलर, इस खिए क्टर। खाल फाऊने इस फिर ऌनी कोलर muz년ky here प्रर प्रिकर्पर की Ann佢द किया और फिर खालत strongly पर पि сообщ छाई पैले बदाया कि यह मुझे कलर की उद्वाई से लग कर फिर इसकी फिर उसकाई door दपिंक करीम, स्राबरी, आईसक्रीम, यह पहले कलर के बात किया हो ओफिर फॉर्म की बात कर दें, तो यह क्लर क्लार स्पॉंस है फॉर्म क्लरेक और इसा represent अगर na argyfreय क्लाइट की मुझे बथिए बात कर दाएं तो यह खुर्मियर्टिक क्लार है अगर क्लाइंट कहा देता है कि यह कलर है कलर की विजा से इसकी शकल की विजा से मुझे लगता है तो फिर हम फॉर्म की तरफ जाएं अगर क्लाइंट कहता है कि यह मुझे इसकी शकल की विजा से लगता है और फिर बताता है कि मुझे इसकी शकल के विजा से भी लगता है तो कलर की बड़ की ज Lore कि बात करें फिर की बात करें työ कार फो मैं यहां पर फोप की बात के इसकी शक्राल है किस minister मुझे लगा और इसका रंग भी ऐसा हूं प्रीज कर रखे करन अ कि इसमें प próxim कर्रोंटे हैं जो के कार्श में वृ दshe Exclusively जो कार्स के रंग हैं उनको यूज करते हुए जवाब दिया है जैसे ग्रेय मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ये बादिल है ये बादिश वाले बादिल है यह ब्लैक मुझे ऐसा लगता है कि जैसे यह कोई भी चीज के नाम देले बटरफ्लाइ है, ब्लड, यह रड मुझे ब्लड की तरह लगता है एक्सक्लूसिवली क्लाइट ने उस ब्लड के एरियास को यूज करते हैं आपको कलर्स के रिसपंस दिया, यह क्रोमेटिक कलर रिसपंस है डिट्रमिंएंक में टेक्ट़्र में होते हैं, टेक्ट़्र के ने और फिसपंसिस भी ऌते हैं जिसमें ने यह प्रुwo टेक्च्ट्र रिसपंस टेक्च्टब फन एनक्टव है कि एकर चाफ है झाफ क्लाइन कि ने के तफ घ्राइव जैसे बहुत करता है यह जिर्वाय रॉब है यह ऑनर चेज़ों के बारे में बात करा रहाया है तो घ़ ए, तैक्चे रिशा वी मैं लगता है ठीक है टेक्ट्र ऑा जाएगा कि पहले शक्रेंगी बात कि यह इसकी शकल है जिसके शकल ऐसी है और उसके चौपिन डाल दी है और साथ में टेक्ष्ट रिज तर यह इसी तरह के विस्तर सम्सराइब होता है विस्तर और विस्तर में और दो थोक्रोंजा लेएं प्रस्पारों संपने को यॉचल पैद लिस्तर स्वाइनरा है कि ये उन्दर जाता हुआ ये इसने फॉर्म को यूज नहीं किया, एक प्यॉर विस्टा का रिस्पॉंस है, तो ये वी का सिंबल है, अगर विस्टा फॉम तब होता है, जब साथ में एक लाइंट फॉर्म भी शामिल करता है, ये गहरा है और इसकी शकल भी ऐसी है, तो ये वी एफ है, एफ भी तब होगा, कि जब घआ प्लाइंट इसके शकल को भी ऐड़े, इस फॉर्म को भी एड़े, अब हर रिस्पॉंसे में आपने देखा होगा, कि पीछे शकल भी आ रहे है, अगर वह प्यॉर्स्पंसी चैज को यूज नहीं हम देखे हैं, कि पहले, उस से फॉम को शामिल किया, या बाद कर डिटामिनेंट हम पा रहे हैं इस वकत पुस्टा में इंप्रेशन ओफ डेप्ट अगर क्लाइन कहता है कि यह बहुत गहरा है यह इंदर जाता हुआ मुझे लाग रहा है तो यह प्यॉर बिस्टा विस्टा है पहले गहराई इंप्रेशन डेप्ट की बात किया और फिर अब आगे डिटामिनेंट में ही शेडिंग की रिसपांसेज हैं शेडिंग में वह सिमबल हम प्यॉर बिस्पांस के लिए यूज करते हैं वाइए रेप्रेजन करता हैं ऐसेंज्थ फेयॉपलस्नेस को विद्रॉल को प्यूर शेडिंग रिस्पांस होते हैं कि बस यह Shading form response के पहले shade की बाद की है और फिर form की बाद कर दिया। इसकी Shading ऐसी है यह गहरा है यह बहुत dark है यह light colour की है और पिर इसकी शकल भी ऐसी है यह Shading form YF इसका's inmal है form Shading तब बनता है जब form हो और साथ में Shading की बाद कर दिया। पहले फॉर्म की बात है कि इसकी शकल ऐसी है, यह किसी जगह से light है, यह किसी जगह से बहुत डार्क लग रहा है, इसलिए यह मुझे लगता है, क्लाइट इस तरह का जवाब देगा, तो यह फॉर्म शेडिंग रिस्पॉंस है, F-wise का सिंबल है, इसी तरह फॉर्म डिमेंशन आप होता है, जब क्लाइट ने साइज और शेप के अलिमेंट को भी साथ में शामिल कर दिया, impression of depth and distance is created while using the element of size and shape, for example, अगे क्लाइट के है, इसके पाउं इसके सदसे बहुत बड़ी है, इसके size और शेप को भी सामिल कर दिया, depth and distance के साथ, उसकी lightness के साथ, उसकी shedding के साथ, conventions कहलाता है, अब ये last determinant है, pair and reflection का, और ये भी तीन तरह है, pair and reflection होगा, अगर क्लाइट pairs को यूज करता है, there are two animals, two human beings are playing with each other, तो ये pair response है, उसका symbol too है, reflection form response होता है, कि क्लाइट में इसमें रिफ्लेक्शन को शामिल कर देता है, कि ये आदमी है, इसकी शक्र के मवज़ा से है, तो ये reflection form response है, form reflection response हाता है, कि जब client ने पहले form को use किया, और reflection को use किया, तो इसी तरह हम देखते जाएंगे, कि कौन सा client का response के इस category में fall करते है, और इन सब चीदों को note करते जाएंगे, location और determinants के बाद अब हम content देखेंगे, location हो गये, client ने कितना area यूज किया blood का, और determinants होंगे, इस blood की क्या characteristics है, अब content में हम देखते हैं, कि क्या specific subject client ने use किया, क्या कोई human है, जैसे कोई animal है, कोई anatomy है, कि उसको रखता है कि ये brain है, ये brain है, ये stomach है, ये lungs है, ये फेपरे है, तो ये anatomy का response होता है, जो content में आज़ता है, कि x-ray है, art है, anthropology, blood, jewelry वगरा, तो ये सब च अब content में human response है, human में काफी details है, अब whole human है, अगर client कहता है, कि ये whole human form है, whole human के पूरे इंसान की बात की है, whole human है, whole human fictional और mythological तब बनता है, कि जैसे कि कोई joker की बात कहाएगी, मुझे लगता है, ये एक joker है, ये फेरीज है, ये angel है, ये ghost है, तो ये whole human fictional और mythological है, human detail तब होगा, कि जब incomplete human है, जैसे कि ये इनसान है, इसके बाजू नहीं है, या फिर इसका सर्ज नहीं है, ये सरफ इसके बाजू है, जैसे अगर किसी कार्ट्स पर client specific बता है न, कि ये सिरफ दो लड़कियों के सर्ज नजर आ रहे हैं, ये इसके टांगे नजर आ रहे हैं, ये इनके incomplete human है, तो ये human detail है, human detail का response है, human detail fictional और mythological तब बनता है, कि जब client इसमें fictional aspects को एड़ कर देता है, जैसे head of devil है, eyes of angels है, arms of witch है, किसी फरिष्टे की आँख है, तो ये human detail fictional और mythological है, इसके बाद human experiences हैं, ये सब human responses में आ रहे हैं, human experience में आ देगा, attributes of emotions, उसमें client में जैसे कि human attributes होते हैं, human attributes जैसे कि humans के experiences हैं, ये इनसानों के emotions होते हैं, इनको भी add कर दिया, कि ये बहुत sad है, ये बहुत गुसे में है, ये बहुत push है, तो ये human experiences का response है, इसी तरह जो elements अभी मैंने आपको human के बारे में बताए same animals के बारे में भी है कि पूरा animal किसी animal के यह रिच है, यह elephant है, तो यह whole animal है कि पूरे की बात किया न, कि पूरा नज़रा आ रहा है whole animal fictional और mythological जासे कि यह dragon है, unicorn है, frog हो गया, flying horse हो गया कि यह whole animal fictional और mythological है, फिर animal detail वही है कि जैसे मैंने इनसानों के बारे में भी बताया था, कि इनसानों के बाजू नहीं है यह इनसान है और इसका सड नहीं है, तो यह human detail थी, इसी तरह यह animal detail आ जाते है है कि head of dog is missing, और इसी तरह उसका सड नहीं है, किसी dog का पाउं नहीं है, इसी तरह इनसानों यह animals के बारे में बात की जारे तो यह animal detail है, एनिमल detail और mythological भी होती है, जैसे यह head, यह animal है, पर इसे एक क्लाइन कहें कि यह एक rabbit है, लेकिन इसका सर किसी और चीज़ के, किसी फॉर इसे चिकन का head है, इसे चिक का head है, पैगसीज है, विंक्स पैगसीज के हैं, लेकिन यह unicorn है, इसी तरह क्लाइंट animal detail और fictional और mythological के answers भी देता है, तो हम इनको देखना है, अनोटीबी के responses होते हैं, उसका symbol AN है, जैसे कि client बताता है, अनोटीबी के responses हो सकते हैं, कि इंसान के internal organs के बारे में बात करें, कि यह bone है, यह skulls है, यह lungs है, brain है, फेपरी है, heart है, अनोटीबी के responses होता है, एक्स रे को यूज करें कि यह एक्स रे है, तो एक्स रे का response है, आर्ट, आर्ट में आ जाता है, कि यह statue लगता है, मुझे लगता है, यह statue है, यह jewelry है, यह painting यह art object की बात करें, तो यह art का response है, और यह content में आता है, फिर anthropology है, कि जिसमें किसी cultural और historical aspects के हवाले से बात करें, कि यह Roman का helmet है, यह जैसे Napoleon hat है, य इंडिया का मुझे लगता है, कि जैसे कि यह इंडिया का map बना हुआ है, यह पाकिस्तानी कल्चर में से कोई चीज को चीज को historical perspective के हवाले से बताता है, तो यह anthropology का response है, अगर ब्लेड को ब्लेड नजर आ रहा है, किसी के साथ associate का रहा है, कि इंजरी है, तो blood है, ब्लेड का response इंजरी को death or destruction को बारे में associate होता है, यह उसके साथ associated होता है, ब्लेड चाहे हो human के use करें या फिर animal के use करें, जब ब्लेड की बात की जाएगी तो damage and destruction और danger की बात की जाएगी, कि क्लाइन उसके हवाले से बात कर रहा होगा, फिर clothing आ जाता है, clothing में हर तरहां का cloth है, hat, boot, dress, neckt तो यह species का symbol है, clothing response है, content में फिर clouds भी आ जाते हैं, explosions आ जाएगे, ब्लास्ट हुआ हुआ है, fire हो गई है, तो fire का response है, अगर food खाने में खाने पीने की चीज़ों की बात करें तो यह food का response है, इसे तरह जब हम scoring करते हैं, तो हम देखते हैं कि क्या popular responses आये हैं या नहीं, हर card पर popular responses होते हैं, हर card पर यह expected responses हैं, जो client report कर सकते हैं, या फिर बहुत से लोगों ने इनका जवाब दिया है, कि इन चीज़ों पर इन cards पर यही चीज़ें देखी आ सकते हैं, जैसे card number one है, उस पर लोग बैठ देखते हैं, butterfly पर कुछ लोग report करते हैं, card number two पर animal का ज्यादतर response होत report करते है, card number four पर human life figures होते हैं, जैसे के monsters हो गए, card number four पर इसे तरह यह बाकी cards है, card number five पर butterfly और बैट का response, popular response है, card number six पर animal, animal हो गया, animal skin हो गई, cat, fox वगएरा, animals वगएरा, card number seven पर human, human head या face, card number eight पर whole animal figure, ज्यादतर card number nine पर human life figures, monsters होगे, card number ten पर spider और crabs वगएरा देखे जाते हैं, जरुर्वरे नहीं है कि हर client हमें special scores प्रवाइड करें, कुछ clients होते हैं, जियादे तर जो special score हमें प्रवाइड करते हैं, जियादे तर जो special score हमें प्रवाइड करें, वह psychotic patients होते हैं, लेकिन दूसरे जैसे कि normal patients पी normal, normal client पी हमें special scores प्रवाइड कर सकते हैं, जैसे कि कोई cooperation का cooperative moments कर रिस्पॉंस दे देता हैं, या फिर good human representation कर रिस्पॉंस दे देगा, तो ये normal human beings में आ जाएगा, sorry, normal client में आ जाएगा, अब special scores में हम देखते हैं, deviant verbalization होते हैं, कि वो client ने बहुत odd response लिया है, incorrect words को use किया है, तो ये इसकी accuracy expressions की, जो यानिकि वो अपने expressions को ठीक से express नहीं कर पा रहा, इन accuracy of expressions को represent करता है, deviant responses होते हैं, कि longer response है, लेकि inappropriate phrases को use किया है, ये serious management, serious mental management को show कर रहा होता है, जैसे कि client response नेता है, about, but I was hoping to see a butterfly, इस तरह के responses को use कर रहा है, जो बोत longer हैं, लेकिन inappropriate phrases हैं, तो deviant responses होते हैं, in-conference combinations होते हैं, जैसे कि client ने inappropriately merge किया है, inappropriate combination को use किया है, man with yellow eyes, red bears, इस तरह के responses देता है, तो ये in-conference combination होते हैं, और income इसका symbol है, contamination होते हैं, two or more, two or more impressions that having inappropriately used together, ये पर ने दो emotions को, दो impressions को inappropriately use करते हैं, it's look like blood and an island, but must be a bloody island, a face of bug fox, ठीक है, तो ये contamination कर इस तो से कहलाता है, Fabolized combination होता है, कि impossible relationship को client ने impossible relationship explain किया है, जैसे कि bizarre, बहुत bizarre comments हैं, कि तो चुंटिया डांस कर रही हैं, two chicken holding basketball, ये ऐसा हो नहीं सकता, ऐसी चीज़े हो नहीं सकती हैं, inappropriate relationships है, impossible relationships हैं, तो ये fabulized combinations है, इसी तरह से inappropriate logic को, अगर client ने use किया, जैसे कि अगर client कहता है, ये illogical justification को show कर रहा होता है, कि client के पास को logical justification नहीं है, उसके thinking बहुत flawed pattern है, उसके thinking बहुत flaw है, loose thinking है, flaws है, illogical justification को यूज कर रहा है, तो ये inappropriate अगर वो लोजडे को यूस कर रहा है, जैसे कि required client कहता है, की अग बिली है बिली मली हुई है क्योंकि आप कर नहीं को यह n merchant कि नहीं सकते कोई लोजध में नजरारा है क्लाइन इस लिए spawn और लौपीट लाज़िक में आता है से भनाफ फर्टिवरेश्no और कि कर सी inclusive खर्ति व्हां अब सानतो को आपको करें प्रवाइड करें, there is that man again, यह वही शक्स है, जो आपको मैंने पहले बताया था ना, मैंने बताया था ना, आपको पहले इस तरहा का ही शक्स है, तो यह अर्डेंटिकल रिस्पॉंस के जैसे ना, उसने पहले कहीं इसको देखा है, यह चीज पहले कहीं हुई है, तो यह परज में इसको रेपीजर्ट कर कर रहे हैं, तो यह इसके गरेशिंट करहे हैं, कॉम कर रहे हैं, तो यह कोपरेशिंग का रिस्पॉंस है, धियसल्स को पहले बता हैं, कि दो आदमी फाइटिंग का रहे हैं तो एनिमल्स फाइटिंग आपीस ओफ पर इस बींग टॉन तो यह अग्रेसिव मॉमेंट का रिस्पॉन्स है मॉबड़ू कॉंटैंट होता है कि डेफ एंड इस्ट्यूण की बात किया कॉंटैंट में यह तो बहुत खोक्ला है यह टूट चुका है यह डेड है यह रोटन है तो यह मॉर्बडू कॉंटैंट है इसे तरह good human representation और poor human representation होती है कि दो लोग मिलकर बहुत अच्छा काम का रहे हैं और अगर poor human representation है कि लड़ाई जग रहे हैं कि एक दुसरे से नराज हैं एक दुसरे के साथ अच्छा सब्सक्राइब करनी है कि इसने बनायतन सब्सक्राइब करती है वहां से इसको देख सकते हैं